दिल्ली से भी घरेलू विमान सेवाएँ शुरू हुई हैं। दिल्ली से 380 उड़ानें तय हैं। दिल्ली से पहली उड़ान पुणे के लिए भी भरी है उड़ान। उसने उड़ान के दौरान सभी को मास्क लगाना जरूरी है। इसके अलावा उनके सामान को सैनिटाइज किया जा रहा है। तो ये दिल्ली की तस्वीरें हैं जहां पर 380 के करीब उड़ानें तय हुई हैं जिन्हें उड़ान भरना है। दिल्ली से पहली उड़ान पुणे के लिए रवाना हुई। उड़ान के दौरान सभी को मास्क लगाना मैंडेटरी है।
यहाँ से तकरीबन 1500 फ्लाइट हर रोज, दो महीने से जो लॉकडाउन था एयरपोर्ट, भारत में दो महीने के बाद घरेलू उड़ानें शुरू हो गई हैं।
इसके अलावा उनके सामान को सैनिटाइज किया गया।
25 मार्च से लॉकडाउन होने के बाद से लगातार जो है घरेलू उड़ानें बंद थी, लेकिन अब उसे ओपन कर दिया गया है। नई दिल्ली की बात करें तो यहाँ से तकरीबन 1500 फ्लाइट्स हर रोज़ हुआ करती थी, लेकिन फिलहाल जो है 380 के आसपास फ्लाइटें जो हैं वो चलेंगी। बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हुए हैं जो लंबे समय से अलग-अलग शहरों में फंसे हुए थे, वो अब फ्लाइट सर्विसेज का इस्तेमाल कर रहे हैं। हर एक व्यक्ति ने यहाँ पर मास्क लगा रखा है। कईयों को हमने देखा कि वो फेस शील्ड लगा करके पहुंचे हुए हैं। हर किसी से कहा जा रहा है कि वो सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें। यहाँ अगर आप देखना चाहेंगे तो जो चेकिंग हो रही है पूरी तरह से अपने फेस को कवर करके, अपने को बचा करके एयरपोर्ट के स्टाफ, सिक्योरिटी के स्टाफ भी काम कर रहे हैं और लगातार लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें। दिल्ली से पहली उड़ान पूना के लिए निकल चुकी है। पुणे के लिए उड़ान भरने के साथ ही दो महीने से जो लॉकडाउन था एयरपोर्ट्स को लेकर के, वो लॉकडाउन खत्म हुआ है।
घरेलू उड़ानों के बाद अहमदाबाद एयरपोर्ट पर भी हलचल देखने को मिली। एयरपोर्ट पर पहुंचे यात्रियों ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया। इनमें कई ऐसे लोग भी थे जो आश्रम में रहने को मजबूर थे। तो अहमदाबाद एयरपोर्ट से 42 उड़ानें तय हुई हैं जिन्हें उड़ान भरना है। घरेलू उड़ानों के बाद अहमदाबाद एयरपोर्ट पर ये हलचल की तस्वीरें। एयरपोर्ट पर पहुंचे यात्रियों ने सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाया। इनमें कई ऐसे लोग भी थे जिन्हें आश्रम में रहने के लिए मजबूर होना पड़ा क्योंकि और कोई व्यवस्था उनके पास नहीं थी।
अहमदाबाद एयरपोर्ट पर सात दिन बाद आज यहाँ से जो फ्लाइट्स है वो शुरू हो चुकी है। और आप देखिए कैसे है शुरुआत, जब यहाँ पर एयरपोर्ट पर जब पहुँचते हैं तो जो बैग है उसको सैनिटाइज किया जाता है। कई जो प्रवासी हैं वो कई समय से यहाँ पर दो महीने से ज़्यादा वक्त हो चुका है लोग यहाँ पर फंसे हैं। एक बुजुर्ग महिला है, उनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
रंजन बेन मोदी।
रंजन मैम थोड़े ऐसे आइए। हाँ रंजन मैम, किस तरीके की तकलीफ हुई, कितने दिन यहाँ पर रहे, क्या हुआ
हाँ हाँ। यहाँ हम दो महीने रहे और तकलीफ तो नहीं हुई। हम आश्रम में रहे थे, आश्रम में गए थे हमारे गुरु के, उधर ही रहे और उधर से इधर आए।
जब लॉकडाउन घोषित हुआ, क्या लगा? एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, कैसे?
हमारे को बहुत तकलीफ हुई क्योंकि एक तो इधर गर्मी बहुत है, टेम्परेचर बहुत है, वो भी हमारे को नहीं सहन हुआ। लेकिन इधर सब सब आश्रम में सब विधि थी, हमारे को कुछ तकलीफ नहीं हुई। दवा।
क्या श्रमिक ट्रेनों पर झूठ बोल रहे हैं उद्धव ठाकरे? मुद्दा गर्म ये है और यही सवाल है इसलिए क्योंकि रेल मंत्री पीयूष गोयल ने कल शाम सात बजे से लेकर रात के दो बजे तक एक के बाद एक कई ट्वीट किए और प्रवासी मजदूरों के लिए ट्रेनें नहीं देने के महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के आरोपों पर पलटवार किया। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने दावा किया कि वो महाराष्ट्र को 125 ट्रेनें देने के लिए तैयार हैं। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि कई घंटों तक ट्रेनों के जाने की जगहों और यात्रियों की जानकारी मांगे जाने के बाद भी महाराष्ट्र सरकार ने चुप्पी साधी हुई है। और लगातार ये तस्वीरें इसलिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं, ये ट्वीट इसलिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि लगातार वहाँ से श्रमिकों के पैदल चलने के, बाइक से, ऑटो से इस तरह चलने की तस्वीरें सामने आ रही हैं जो दिल को झकझोर देती हैं। लेकिन इस बीच पीयूष गोयल ने ट्वीट किया है और ये ट्वीट जिस तरह से सिलसिलेवार तरीके से हुआ है वो बता रहा है कि वो पूरी तरह से आक्रामक है इस मुद्दे पर और फ्रंट फुट पर आकर अपनी बातों को रख रहे हैं। लेकिन सवाल यही है कि क्या श्रमिक ट्रेनों पर झूठ बोला जा रहा है उद्धव ठाकरे के द्वारा? हमारे साथ अभिषेक पांडे हमारे साथ जुड़ रहे हैं सहयोगी। अभिषेक, बहुत साफ यहाँ पर बताइए आप कि उद्धव ठाकरे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, ये बताते हैं कि उन्हें ट्रेनें नहीं दी जा रही हैं, लेकिन पीयूष गोयल जिस तरह से फ्रंट फुट पर आकर इस बात को रख रहे हैं कि हमने तो 125 ट्रेनें दी, सच्चाई क्या है, आखिर इधर से उधर जो बॉल इधर से उधर की जा रही है उसमें हकीकत क्या निकल कर आ रही है सामने?
देखिए, कल उद्धव ठाकरे की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो पूरी तरीके से राजनीतिक थी, यानी कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे केंद्र सरकार के ऊपर श्रमिकों को ना ले जाने को लेकर आरोप लगा रहे थे, जो हम हर दिन दिखा रहे थे कि पैदल श्रमिक चलने पर मजबूर हैं। उसको लेकर के जिस तरीके से उद्धव ठाकरे ने कहा, तुरंत केंद्र की तरफ से पलटवार होना शुरू हुआ और इस पर राजनीति गर्मा गई। लगातार एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप हुए। उस बीच में प्रफुल्ल पटेल का ये कूदना ये साफ जाहिर करता है कि कहीं ना कहीं एनसीपी को ये चीज पसंद नहीं आई है कि उद्धव ठाकरे ऐसे समय में केंद्र पर ट्रेनों को लेकर आरोप लगाएँ, जबकि ट्रेनें लगातार यहाँ पर जा रही हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में अभी भी ट्रेन, अभी भी ट्रेनों के लिए जो लिस्ट बनाई जानी चाहिए वो लिस्ट अभी तक रेलवे मंत्रालय को जो 200 लिस्टों की बात कही जा रही थी अभी तक नहीं दी गई है। यानी साफ है कि अब सरकार बैकफुट पर है। पहले सरकार ने सोचा कि इस पूरे मामले में एक एज एज।
जी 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 अभिषेक, आप लगातार जो जानकारी दे रहे हैं उस पर हम आगे बात करेंगे, लेकिन पीयूष गोयल के जो ट्वीट हैं वो इस पूरे मामले में महत्वपूर्ण है, वो ट्वीट हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं और ये लगातार आपको हम दिखा रहे हैं कि किस तरह से वो ट्वीट उन्होंने किए। पीयूष गोयल का शाम सात बजे का ट्वीट, महाराष्ट्र रेलवे को यात्रियों की सूची, मेडिकल सर्टिफिकेट दें, ये उन्होंने अपने ट्वीट में कहा। हम 125 श्रमिक ट्रेनें देने को तैयार हैं। इस ट्वीट में उन्होंने इन ट्रेनों को तैयार करने की भी बात कही कि हम 125 ट्रेनों के साथ तैयार हैं। रात आठ बजे महाराष्ट्र सरकार ने एक भी ट्रेन के यात्रियों की लिस्ट रेलवे को नहीं दी, उनका ये ट्वीट सामने आया और ये पूरा सिलसिला सात से दो बजे रात के चलता रहा। नौ बजे उन्होंने ट्वीट किया, दुखद है कि डेढ़ घंटे बीत जाने के बाद भी महाराष्ट्र सरकार ने जानकारी नहीं दी।
तो ये बताना चाह रहे थे कि किस तरह से बहुत असंवेदनशील है इस पूरे मामले पर महाराष्ट्र सरकार। रात 12 बजे उन्होंने ट्वीट किया, रात के 12 बज चुके हैं और पाँच घंटे बाद भी हमारे पास महाराष्ट्र सरकार से जानकारी नहीं आई है। तो वो लगातार इस बात को ट्रैक कर रहे थे कि कोई रिस्पॉन्स आए और फिर रात दो बजे उन्होंने ये ट्वीट किया कि महाराष्ट्र की 125 ट्रेनों की लिस्ट कहाँ है और उस लिस्ट पर ही पूरा बवाल है। अभिषेक, ये जो सिलसिलेवार ट्वीट किए गए पीयूष गोयल के द्वारा, ये बता रहा था कि वो वाकई में गंभीर हैं और वो कदम लेना चाहते हैं, लेकिन महाराष्ट्र सरकार का रुख क्या निकला इसके बाद?
देखिए, महाराष्ट्र सरकार ने रात तक औसतन 40 से 45 जो अमूमन लिस्ट जो जाती है हर दिन उतना ही गई, आगे की लिस्ट नहीं गई, जबकि लगातार पीयूष गोयल इस पर पूरे मामले पर ट्वीट कर रहे थे और ट्रैक कर रहे थे, अधिकारियों के साथ संपर्क में थे। आज सुबह 10-11 बजे महाराष्ट्र के मंत्री से बात हुई, जहां पर यह कहा गया कि 200 ट्रेनों की लिस्ट हम बना रहे हैं जो अभी शाम तक पहुंच जाएगी, लेकिन अभी तक मेरी जो जानकारी है कि किसी भी, चाहे सेंट्रल रेलवे हो या पश्चिम रेलवे हो, उन दोनों ही मुख्यालयों में किसी भी तरीके की लिस्ट नहीं पहुंची है।
हम्म।
यानी साफ है कि अब सरकार, जो सरकार एज लेना चाहती थी, केंद्र सरकार के पाले में गेंद डालना चाहती थी, अब कहीं न कहीं राज्य सरकार सकते में आ गई है।
हम्म।
पहले आपने प्रियंका चतुर्वेदी का बयान सुना था, महाराष्ट्र के मिनिस्टर्स के बयान सुना, अब वो सामने से कह रहे हैं कि टाइम लगेगा इस पूरे मामले में।
हम्म। हम्म।
यानी जब टाइम राज्य सरकार की तरफ से लगना था, ये तय था, तो उस समय में पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस पूरे एजेंडे को केंद्रित करके केंद्र सरकार के ऊपर क्यों फोड़ा गया?
लेकिन अभिषेक, मैं ये बात नहीं समझ पा रही हूं कि पीयूष गोयल ने कल दोपहर दो बजे से ट्वीट करने का सिलसिला, शाम सात बजे से ट्वीट करने का सिलसिला शुरू किया। इस पूरे ट्वीट से रात दो बजे भी लगभग सात आठ घंटा हुआ, उसके बाद आज हम देख रहे हैं इस पूरे मामले को 24 घंटे हो जाएंगे शाम सात बजे तक, तो भी कोई एक्शन नहीं है। वो कह रहे हैं लिस्ट तैयार कर रहे हैं। ये लिस्ट तैयार करने में इतनी मतलब तैयारी बता रही है कि उससे पहले कभी तैयारी की नहीं थी, ये तो साफ है।
बिल्कुल, इसमें महत्वपूर्ण बात ये समझनी होगी कि पीयूष गोयल लगातार आक्रामक हैं राज्य सरकार के ऊपर, क्योंकि मामला और उंगली केंद्र सरकार और पीयूष गोयल के मंत्रालय पर उठी है।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसे में पीयूष गोयल लगातार इस बात को ट्वीट कर रहे हैं।
हम्म।
रेलवे के अधिकारी जो नोडल ऑफिसर हैं महाराष्ट्र सरकार की तरफ, उनके संपर्क में हैं और उनसे लिस्ट मांग रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अब महाराष्ट्र सरकार की दिक्कत है कि महाराष्ट्र सरकार के पास जो पहले औसतन ट्रेनों की लिस्ट जाती थी उतनी ही लिस्ट जा रही है, यानी अभी भी राज्य सरकार के पास वो तैयारी नहीं की है।
हम्म। हम्म। नहीं, मैं तो ये नहीं समझ पा रही अभिषेक कि अभी तक लिस्ट ही नहीं आ पाई है, हो क्या रहा है महाराष्ट्र सरकार में? और जब आप जानते हैं कि आपके यहाँ ही सबसे ज्यादा प्रवासी मजदूर हैं। बहरहाल महाराष्ट्र के मंत्री असलम शेख ने पीयूष गोयल पर राजनीति का आरोप लगाया है, सुनिए उन्होंने क्या कहा है।
पीयूष गोयल जी, ये जो तीन लाख से ज्यादा लोग जो मुंबई शहर से जा चुके हैं, ये बगैर लिस्टिंग के जा चुके हैं क्या? बगैर डेस्टिनेशन के जा चुके हैं क्या? कहाँ जाना है उसके लिस्ट दिए बगैर इनको पहुंचाया गया क्या? हमारे कांग्रेस की तरफ से मैं भी आपको मेरे मोबाइल में बता सकता हूं, कि हमारे मुंबई शहर में कौन से पुलिस स्टेशन में कौन से ज़िले में जाने के लिए कितने लोग हैं। यानी हमारे पास हम लोगों ने हमारी तरफ से जो है वो 1200 1200 की लिस्ट जो है वहाँ पे दी हुई है आपके रेलवे डिपार्टमेंट को कि आप गाड़ियाँ लगाओ ताकि इनको भेज सकें। ये रही गोरखपुर की लिस्ट, आप ज़रा जूम करेंगे तो आपको दिखेगी। इसके अंदर गोरखपुर की लिस्ट है, इसमें कानपुर की लिस्ट है, अपना लखनऊ की लिस्ट है, इसके अंदर जौनपुर की लिस्ट है। ऐसे करके ऐसे 1200 1200 यानी एक ट्रेन के अंदर इतनी ज़्यादा संख्या में लिस्टें हमारे पास तैयार है, आपके रेलवे डिपार्टमेंट में दी हुई है। आप रात को 12 बजे बोलेंगे लिस्ट देने, ये ठीक नहीं है। मेहरबानी करके जो माइग्रेंट वर्कर है ये अपने घर पहुंच जाए, उसके ऊपर हम चिंता करें तो ज़्यादा बेहतर होगा।
बीजेपी नेता शाहनवाज हुसैन इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं। शाहनवाज हुसैन जी, अभी आप असलम शेख को, महाराष्ट्र सरकार के मंत्री को सुन रहे थे, वो कह रहे हैं कि हमने गोरखपुर के लिए, बनारस के लिए, जौनपुर के लिए, लखनऊ के लिए ट्रेनों की लिस्ट दी हुई है, आप लोग चेक नहीं कर रहे और यहाँ पर राजनीति कर रहे हैं।
देखिए, हम कोई राजनीति नहीं कर रहे हैं। पहले तो महाराष्ट्र सरकार जिस तरह का सौतेला व्यवहार कर रही है, ये दुखद है। पीयूष गोयल जी ने कल भी कहा कि 125 ट्रेन तैयार है, उनको लिस्ट देनी है तो दे दें, लेकिन वो लिस्ट भी नहीं दे रहे और सियासत कर रहे हैं।
हम्म
जिस तरह की सिर्फ बयानबाजी कर रहे हैं। जो प्रवासी मजदूर हैं उनकी हम सबको चिंता है।
हम्म
हम सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रख रहे हैं और साथ में इस बात का भी हमें ध्यान रखना है कि सही वक्त पे ट्रेन लग जाए। तो हम तो अगर जिस वक्त वो कहेंगे 125 ट्रेन तैयार थी, अभी तो सिर्फ 45 लोग ट्रेन की उन्होंने लिस्ट दी।
हम्म। शाहनवाज जी, मैं तो यही नहीं समझ पा रही हूँ कि आप लिस्ट मांग रहे हैं, वो कह रहे हैं हमने लिस्ट दे दी है, तो ये मामला कहाँ गड़बड़ा रहा है, ये कौन आइडेंटिफाई करेगा?
देखिए, सब कुछ रिकॉर्ड पे है। जीएम के यहाँ, जीएम के पास वो ट्रेन तैयार है, ये लिस्ट दे नहीं रहे। कल रात में मैं भी दो बजे तक जगा था, पीयूष गोयल जी ने ट्वीट किया कि मैं वेट कर रहा हूँ, तो इनको देना चाहिए। लेकिन वहाँ शिवसेना की सरकार है जिसमें कांग्रेस भी है, एनसीपी भी है। एक तरफ तो मजदूरों के लिए कहते हैं हम बस लगा देंगे और दूसरी तरफ हम ट्रेन उपलब्ध करा रहे हैं, तो उस ट्रेन में जो लोगों को बैठाना है उस काम के लिए भी महाराष्ट्र सरकार पूरी तरह फेल हो जा रही है।
हम्म।
किसी क्षेत्र में, चाहे वो इलाज का क्षेत्र हो, चाहे वो क्षेत्र किसी अन्य जगह का हो, सब जगह इसी तरह की हालत कर रखी है महाराष्ट्र की सरकार ने।
शाहनवाज जी, लेकिन आपको नहीं लगता कि मौजूदा स्थिति में महाराष्ट्र में जो मजदूरों की हालत हो गई है, दिमाग को ठंडा करके दोनों ही तरफ से, चाहे वो राज्य सरकार हो या रेलवे हो, उन लोगों को दोनों को एक टेबल पर बैठकर कुछ ऐसा निकालना चाहिए हल, ताकि राजनीति बाद में कर लीजिएगा, इनको अपने घर पहुंचा दीजिए। ऐसा तो सर कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो कोरोना वायरस की लड़ाई तो बहुत ही कमजोर हो जाएगी।
देखिए देखिए कोरोना वायरस की लड़ाई को हम बहुत मजबूती से लड़ रहे हैं। हमारा इरादा एक तरफ कोरोना को पूरी तरह पराजित करने का है, दूसरी तरफ लोगों को दुश्वारी भी न हो। अगर हमने सही समय पर लॉकडाउन न किया होता तो आज भारत की भी तादाद 30 से 40 लाख लोग पीड़ित हो जाते। ये तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सही वक्त पर लॉकडाउन किया।
सर, मैं अभी की बात कर रही हूँ, आप वापस लॉकडाउन पर चले जा रहे हैं, प्रधानमंत्री पर जा रहे हैं।
उसके बाद
हम ये थोड़ी कह रहे हैं कि लॉकडाउन का फैसला गलत था, सही था। हम ये कह रहे हैं कि अभी मौजूदा स्थिति में आपकी प्राथमिकता क्या है। आप बने रहिएगा मेरे साथ। इससे पहले महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने रेलवे पर महाराष्ट्र को कम ट्रेनें देने का आरोप लगाया था। उद्धव ठाकरे के मुताबिक महाराष्ट्र को रोज अस्सी ट्रेनों की जरूरत है, लेकिन उसे पैंतीस से चालीस ट्रेन ही दी जा रही है।
रोज ऐंशी ट्रेनची मागणी करतोय, रोज ऐंशी ट्रेनची मागणी करतोय की आम्हाला, आम्ही सोय करायला तयार आहोत, आम्हाला ट्रेन्स द्या, पण रोजच्या तीस ते चाळीस म्हणजे अर्ध्या ट्रेन्स आपल्याला रोज मिळत आहेत. अर्ध्या ऐंशी ट्रेन्स आपण रोज मागतोय, पण तीस ते चाळीस मिळत आहेत ट्रेन्स. आपली क्षमता आहे, तुम्ही ट्रेन्स आम्हाला द्या. आम्ही आमच्याकडनं सगळ्या ह्या मजुरांची आता आपण नीट व्यवस्था केलेली आहे, त्यांना व्यवस्थित त्यांची नोंदणी करून अत्यंत चांगल्या पद्धतीने, आणि ते सुद्धा घरी परत जाताना आपल्या राज्य सरकारचा जय जयकार करत जात आहेत. महाराष्ट्र सरकार जिंदाबाद.
दूसरी तरफ रेलवे और महाराष्ट्र सरकार के बीच ट्रेनों के मुद्दे पर चल रहे सियासी घमासान को बीजेपी ने उद्धव ठाकरे की नाकामी करार दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस के मुताबिक रेलवे महाराष्ट्र की पूरी मदद कर रहा है, लेकिन उद्धव ठाकरे इस पर राजनीति कर रहे हैं।
मुख्यमंत्री जी ने या शिवसेना के सांसदों ने किया है वो कोरी राजनीति है। आज महाराष्ट्र की कोविड की परिस्थिति बहुत खराब है। महाराष्ट्र में 30 प्रतिशत से ज्यादा देश के पेशेंट्स ये महाराष्ट्र से है, 40 प्रतिशत से ज्यादा मौतें ये महाराष्ट्र में हो रही है और पूरी तरीके से सरकार नाकाम दिख रही है और अपनी नाकामी को छुपाने के लिए हर चीज का ठिकरा केंद्र सरकार पर फोड़ने की ये जो कोशिश है बिल्कुल गलत है। रेल मंत्री और रेल मंत्रालय ने लगातार महाराष्ट्र को मदद की है।
उधर उत्तर प्रदेश सरकार ने भी महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे पर निशाना साधा है, लेकिन उससे पहले मैं शाहनवाज हुसैन जी आपका रुख करना चाहती हूं। देखिए सर, सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमारा देश इस वक्त कोरोना वायरस से प्रभावित है, लेकिन सबसे पहले नंबर पर महाराष्ट्र है। लेकिन उस महाराष्ट्र पर जितना ध्यान दिया जाना चाहिए उतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। सरकारें चाहे राज्य की हो, केंद्र सरकार हो, एक कोऑर्डिनेशन की सर ये जरूरत है और ये वक्त की नजाकत है। इसको समझाइए, नहीं तो समझवाइए किसी भी तरीके से।
देखिए, मैं आपसे कह रहा हूं कि लॉकडाउन का जो फैसला था उसके बाद जब मजदूरों को जाने की बात हुई तो राज्य सरकार से सब जगह सलाह मशवरा करके ट्रेनें उपलब्ध कराई गई। ये जो महाराष्ट्र की सरकार कह रही है कि उनको ट्रेन उपलब्ध नहीं हो रही है, पूरी तरह गलत बयानी है। और केंद्र की तरफ से हमें भी चिंता है, जो मजदूर वहां फंसे हैं, जहाँ के लोग हैं, किसी से कोई बैर नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र की सरकार हर फ्रंट पर, जैसा देवेंद्र फडणवीस जी ने कहा, वो नाकाम है, चाहे इलाज के फ्रंट पर हो या मजदूरों के देखभाल के फ्रंट पे।
हम्म हम्म।
अगर मजदूरों की देखभाल अच्छे से होती तो इतनी बड़ी त्रासदी वहाँ पे होती नहीं। अब जब कहा गया कि जितनी ट्रेन आप मांगे उतनी ट्रेन हम देने को तैयार हैं, तो आखिर ट्रेन की लिस्ट अगर वो आप हमें कह रही हैं कि हमें नहीं दिया जा रहा, तो News18 India को उपलब्ध करा दें और उतनी ट्रेन हम लोग उपलब्ध करा देंगे। वो बताएं, वो कोई कागज देंगे क्या कि कितनी ट्रेन?
चलिए ठीक है, ठीक है। अभिषेक, अभिषेक अभी वो कह रहे हैं कि भाई आप हमें हमें ही माध्यम मान लीजिए, हमें ही आप साझा कर दीजिए वो लिस्ट। लेकिन एक सवाल असलम शेख से जुड़ा हुआ, जो वो कह रहे हैं कि भाई हमने जौनपुर, लखनऊ, हमने गोरखपुर और बनारस के लिए हमने लिस्ट दी हुई है, वो देख ही नहीं रहे तो हम क्या करें?
एक, एक देखिए, उसमें बहुत सारी चीजें हैं जिसमें राज्य सरकारों में ही कोऑर्डिनेशन की कमी है, क्योंकि रेलवे मंत्रालय तक पहुंचने के लिए उन लिस्ट को कई जगहों से सेक्शन से वेरीफाई होना पड़ता है, पहली बात। दूसरी बात, एक महत्वपूर्ण चीज है जो मैं शाहनवाज जी से पूछना चाहूंगा कि अभी तुरंत जो शिवसेना के सांसद हैं संजय राउत, उन्होंने ट्वीट किया है कि आप हमसे रात भर लिस्ट मांगते हैं और चौदह मई 2020 को उधमपुर के लिए नागपुर से ट्रेनें छोड़ते हैं और ट्रेनें पहले खड़ी हो जाती हैं, उसके बाद बीजेपी के लोग आदमी इकट्ठा करते हैं उसमें भेजने के लिए, यानी तब आपने लिस्ट नहीं मांगी राज्य सरकार से, अब आप आपको देना है तो आप लिस्ट मांग रहे हैं, यानी राजनीति आप कर रहे हैं। और आप ये मत भूलिए, यानी एक तरीके का थ्रेटन भी है कि आप मत भूलिए कि आप महाराष्ट्र से राज्यसभा के सांसद हैं, पीयूष गोयल को ये इंडिकेट करते हुए ट्वीट है। यानी अब एक सवाल सिर्फ शाहनवाज से ये है कि शाहनवाज जी, जिस तरीके से संजय राउत कह रहे हैं,
शाहनवाज जी उत्तर दे दीजिए, उधमपुर से नासिक तक तो आप चला देते हैं बिना कहे ही ट्रेन, और यहाँ पर बोल रहे हैं लिस्ट भेजिए, लिस्ट भेजिए।
देखिए, ये बिहार में इसको कहते हैं थेथरोलॉजी। ये होता है कि एक बात पर अड़े रहना। अब वो तर्क दे रहे हैं, हम कह रहे हैं कि लिस्ट दीजिए, और मैं ये भी चुनौती देता हूँ संजय राउत को कि आप लिस्ट News18 India को मेल कर दीजिए। अगर हम वो ट्रेन नहीं दे रहे हैं तो हमें बताइए। ये तर्क देना कि नागपुर से चला दिया उधमपुर के लिए, यहाँ चला दिया, ये सब, ये सब बातें नहीं चलेंगी।
चलिए, आपने मेरे उस सवाल का जवाब नहीं दिया कि जब बिन कहे ट्रेन चल सकती है तो फिर लिस्ट क्यों मांग रहे हैं, और लिस्ट मांग रहे हैं तब तक उससे पहले फौरी राहत के लिए कुछ ट्रेनें चलाई जा सकती हैं, क्या ये प्रयास नहीं होना चाहिए था?
और शिवसेना हमारा साथी रहा है।
बहरहाल उत्तर प्रदेश सरकार ने भी महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे पर निशाना साधा है। यूपी सरकार के ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया है और कहा गया है, अपने खून पसीने से महाराष्ट्र को सींचने वाले कामगारों को शिवसेना कांग्रेस की सरकार से सिर्फ छलावा ही मिला। लॉकडाउन में उनसे धोखा किया, उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया और घर जाने को मजबूर किया। इस अमानवीय व्यवहार के लिए मानवता उद्धव ठाकरे को कभी माफ नहीं करेगी। अपने घर पहुंच रहे सभी बहनों भाइयों का प्रदेश में पूरा ख्याल रखा जाएगा। अपनी कर्मभूमि को छोड़ने के लिए मजबूर करने के बाद उनकी चिंता का नाटक मत कीजिए। सभी श्रमिक कामगार बंधु आश्वस्त हैं कि अब उनकी जन्मभूमि उनका हमेशा ख्याल रखेगी। शिवसेना और कांग्रेस आश्वस्त रहे।
यही नहीं, शिवसेना नेता संजय राउत का भी जवाब दिया गया और लिखा गया, संजय राउत जी एक भूखा बच्चा ही अपनी मां को ढूंढता है। यदि महाराष्ट्र सरकार ने सौतेली मां बनकर भी सहारा दिया होता तो महाराष्ट्र को गढ़ने वाले हमारे उत्तर प्रदेश के निवासियों को प्रदेश वापस न आना पड़ता। शिवसेना नेता प्रियंका चतुर्वेदी ने इस बीच ट्रेनों को लेकर रेल मंत्री पीयूष गोयल पर राजनीति करने का आरोप लगाया।
जिस तरीके से रेल मंत्री ने एक, एक पूरा सोशल मीडिया के माध्यम से अपने वक्तव्य के माध्यम से इसको एक राजनीतिक रंग देने का काम किया है, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। रेल मंत्री खुद भी जानते हैं कि जो राज्य होते हैं उनसे कहा जाता है हर जो पैसेंजर है उसकी लिस्ट दी जाए, उनके नाम के साथ, उनका पते के साथ, उनके हेल्थ सर्टिफिकेट के साथ। आप कहते हैं आधे घंटे के अंदर ही अंदर सब दे दिया जाए, ये मैं मानती हूँ कि ये राजनीति करना है और ना ही सेंटर स्टेट कोऑपरेशन के अंतर्गत आता है और एक पॉलिटिकल रंग लाता है। हम बस यही मांग कर रहे हैं कि अधिक से अधिक ट्रेन महाराष्ट्र से चलें और अगर उसमें पूरी लिस्ट बनाने में राज्य को समय लग रहा है तो वो समय रेल मंत्री को बाकायदा देना चाहिए। आप ये रातों रात मांग कर लें, ये कोई फरमान जारी करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे कोऑपरेशन की स्पिरिट जो खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं उसको करना ध्यान में रखना जरूरी है।
शाहनवाज जी, आप लोगों को फरमान जारी करने की आदत है और वही फरमान आपने जारी किया और आप चाह रहे हैं कि तुरंत इस लिस्ट का उत्तर भी मिल जाए, तो आप हमारे साथ थोड़ी देर में जुड़िएगा तो ज़रूर इस बात का उत्तर दीजिएगा, क्योंकि ये आरोप शिवसेना की तरफ से आप पर लग रहा है कि आप लोग सिर्फ ताकीद करते हैं और उसके बाद सोचते हैं कि तुरंत उसका पालन हो जाए। इधर महाराष्ट्र में श्रमिक स्पेशल ट्रेनों के मुद्दे पर चल रही सियासत के बीच रेलवे की तरफ से बयान जारी कर कम ट्रेनें उपलब्ध कराने के आरोपों को खारिज किया गया है। रेलवे की तरफ से जारी बयान के मुताबिक महाराष्ट्र की मांग पर रेलवे ने 1 मई से 23 मई तक कुल 520 श्रमिक ट्रेनें चलाई। इन ट्रेनों के जरिए अब तक 7 लाख प्रवासी मजदूरों को उनके घर पहुंचाया गया, जबकि महाराष्ट्र सरकार की तरफ से पूरी तैयारियां न होने की वजह से पैंसठ ट्रेनों को रद्द करना पड़ा। रेलवे के नोडल ऑफिसर और महाराष्ट्र के नोडल अधिकारी ट्रेनों को लेकर संपर्क में रहते हैं। रेलवे ने महाराष्ट्र के अलग-अलग जगहों से 125 ट्रेनें चलाने की योजना बनाई है, लेकिन महाराष्ट्र सरकार की तरफ से अभी तक यात्रियों की जरूरी लिस्ट नहीं मिली है। नासिक, धुले, अकोला और अमरावती जैसी जगहों से भी ट्रेन की मांग नहीं आई है। इधर एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल रेलवे के साथ खड़े दिख रहे हैं। उन्होंने साफ कहा है कि रेलवे अपनी जिम्मेदारी ठीक से निभा रहा है और किसी को भी उस पर गलत टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। उद्धव और रेल मंत्री पीयूष गोयल के बीच सियासी उठापटक के बारे में जब प्रफुल्ल पटेल से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि रेलवे ऐसी मुश्किल के समय में भी बेहतरीन काम कर रहा है। महाराष्ट्र में एनसीपी कांग्रेस के साथ उद्धव सरकार में शामिल है।
रेलवे मंत्रालय के सामने भी बहुत बड़ी चुनौती है कि इतने सारी ट्रेनें इतने पूरे देश में उपलब्ध कराना। आज के वक्त पे या उसमें कोई हम लोगों ने टीका टिप्पणी न करते हुए सभी लोग अच्छा काम कर रहे हैं, प्रशासन को एक दूसरे मदद कर रहे हैं, रेलवे मंत्रालय भी अपनी पूरी कोशिश कर रही है। इसकी हम सब लोगों ने उनकी सराहना करनी चाहिए और उनका धन्यवाद।
एक तरफ उद्धव ठाकरे श्रमिकों के लिए ट्रेनों पर केंद्र सरकार से वार पलटवार में लगे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मुंबई के दहीसर की तस्वीरें देख लीजिए, जहां यूपी के प्रवासी मजदूर पिछले पांच दिनों से बैठे हुए हैं। मजदूरों का आरोप है कि ना तो उन्हें बसें मुहैया कराई जा रही हैं, ना ट्रेनें। देखिए, इतने छोटे बच्चे हैं जो धूप में तड़पते हुए नजर आ रहे हैं, रो रहे हैं, बिलख रहे हैं। इनके पास खाने के लिए भी कुछ है या नहीं है, कुछ नहीं कहा जा सकता।
कर दे बस के जरिए।
और आप उम्मीद करते हैं कि ये लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, जिनके मन में सिर्फ और सिर्फ ये भाव है कि भाई आप हमें बसें दे दें, आप हमें ट्रेन दे दें, जो हो वो दे दें, हम घर जाना चाहते हैं। लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। उद्धव ठाकरे श्रमिक ट्रेनों की बात करते हुए केंद्र सरकार पर पलटवार कर रहे हैं, लेकिन सच्चाई क्या है वो इन लोगों के जरिए साफ है।
ट्रेनें चलाने को लेकर केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच जुबानी जंग जारी है, लेकिन इसमें पिस रहे हैं मजदूर। मैं जहां मौजूद हूं, बड़ी संख्या में यहां पर यूपी और बंगाल के जाने वाले मजदूर हैं। आप देखिए यहां पर वो अपने घर जाना चाहते हैं, लेकिन उन्हें कुछ जानकारी नहीं मिल रही है कि आखिर यहां से बस जाएगी कि नहीं। ट्रेन का रजिस्ट्रेशन करते हैं, दो-दो महीने तक जवाब नहीं आता है, जिसके चलते परेशानी इन लोगों को कड़ी धूप में बैठकर, कड़ी गर्मी में बैठकर झेलनी पड़ रही है। मैं कुछ लोगों से बात भी करूंगा कि कहाँ जाना है उनको, और जब अगर ट्रेन का रजिस्ट्रेशन की बात करूंगा तो क्या बोलते हैं। आप बताइए चाचा, कहाँ जाना है आपको?
भदोही जिला जाना है भदोही भदोही भदोही।
भदोही जिला जाना है। तो आप बस से जा रहे हैं, बस बॉर्डर तक ही छोड़ती है, लेकिन ट्रेन से, ट्रेन का आपने रजिस्ट्रेशन वगैरह किया था?
नहीं बस में नहीं जाएंगे बस में क्योंकि खाना पीना रास्ते में नहीं मिल पाएगा।
हाँ,
ये परेशानियां हमने सुनी है।
तो ट्रेन से वगैरह से क्या रजिस्ट्रेशन वगैरह किए हैं?
नहीं नहीं ट्रेन से भी वो करवाए वो आया नहीं ऑनलाइन करवाए कुछ भी नहीं आया।
कुछ
आज हाँ आज बीस दिन से परेशान है इसके लिए बस के लिए आए हैं।
कुछ नहीं आया। अच्छा,
हाँ आज तीसरा दिन है।
मतलब बीस दिन से कुछ जवाब नहीं आया।
नहीं कुछ भी नहीं आया ऑनलाइन से।
तो सर जी जी बोलिए, बोलिए, आप बताइए।
बोल।
अरे साहब हम लोग आज कई दिन से आए थे प्रसाद तीन दिन यहाँ हो गया बीस दिन का फॉर्म भरा हुआ दस पंद्रह दिन।
पांचवा दिन हो गया, तीन दिन का पांचवा दिन आज।
हाँ ये पचा हो ही गया।
ये जौनपुर वाले।
और रूम खाली कर दिया अब जाए किधर जाए मनाई यहाँ पब्लिक कुछ कर ही नहीं रहे मनाई खाली खड़ा है बैठो दूंगी दे।
जाओ तो किधर जाओ, रोड पे जा रही, पुलिस वाले भगा रहे हैं,
आगे वाले पीछे चल रहे हैं पीछे वाले आगे आ रहे हैं।
पुलिस भगा रहे, मार रहे डंडा।
मुंबई के दहीसर से ये तस्वीरें, बस और ट्रेनों के इंतजार में मजदूर। ये एक ऐसी बेबसी है जिसका इलाज तो सरकारों के पास है, लेकिन सरकारों को राजनीति से फुर्सत कहाँ है जो इन लोगों के लिए बंदोबस्त करें। ट्रेनों के बारे में अगर ट्रेनें चल रही हैं तो जानकारी सही नहीं है, और जानकारी सही है तो ट्रेनें रद्द भी हो जाती हैं, इनको पता ही नहीं चलता है।